साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel the official Guruji पर। साथियों, आज की video RBSE board class twelfth drawing के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। साथियों, आज क्लास ट्वेल्थ ड्राइंग का पेपर था। उम्मीद है आप सबका पेपर बहुत अच्छे से गया होगा। साथियों, आज की अपनी ये जो वीडियो है, इसमें अपन ड्राइंग के पेपर को सॉल्व करने वाले हैं। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ आज के पेपर की आंसर की। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आगे के जो एग्ज़ाम होने वाले हैं उसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स देखने के लिए भी इस चैनल को आप सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा। तो देखिए, आज का अपना चित्रकला का पेपर था, इसको अपन पहले सॉल्व करते हैं, जो कि चौबीस नंबर का था, तीन घंटे पंद्रह मिनट आपको मिले थे। तो सबसे पहला जो प्रश्न है, इसके ऑप्शन के मैंने आंसर बता भी रखे हैं। पहला देखिए, त्रिशाला के चौदह सौपन किससे संबंधित है? तो ऑप्शन ब सही हो जाएगा, कल्प सूत्र। अगला प्रश्न जो है साथियों, वो देखिए, कालकाचार्य कथा किससे संबंधित है? दूसरा प्रश्न है, कालकाचार्य कथा आचार्य कालका की कहानी से, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताइएगा कि आपके ऑब्जेक्टिव टाइप में से कितने प्रश्न सही हो रहे हैं और कितने गलत हो रहे हैं। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा प्रश्न है, मालवा चित्र शैली का प्रमुख चित्रकार कौन था? तो मालवा चित्रकार शैली का जो था वो था माधो दास, ऑप्शन ब। तो आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना साथियों, क्योंकि आगे के जो पेपर है होने वाले हैं उनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की वीडियो मेरे इसी यूट्यूब चैनल पर डाली जा रही है। अगला देखिए प्रश्न है, चौथा प्रश्न, जहांगीर का सपना कृति किसे चित्रित, किसने चित्रित की थी? बहुत ही शानदार प्रश्न जो कि बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, अबुल हसन ने। तो जहांगीर का सपना कृति किसने चित्रित की थी? अबुल हसन ने की थी। अगला प्रश्न आप देख सकते हो पांचवा, फोग म्यूजियम ऑफ आर्ट कहाँ पर स्थित है? तो फोग म्यूजियम ऑफ आर्ट जो है साथियों ये कहाँ स्थित है? कैम्ब्रिज, ब्रिटेन। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ये सारे आधे आधे नंबर के हैं। अगला प्रश्न देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स, बीजापुर चित्रकला शैली किससे संबंधित चित्र है? वो है नुजुम उल, नुजुम अल उल्म, ए हो जाएगा। बीजापुर चित्रकला शैली है वो किससे संबंधित चित्र है? नुजुम अल उल्म से संबंधित है। अगला देखिए, तारीफ हुसैन शाही कृति किस शैली से संबंधित है? तो साथियों तारीफ हुसैन जो शाही कृति है वो अहमदनगर शैली से संबंधित है। तो साथियों ये सात प्रश्न हुए और ये सात प्रश्नों में से आपके कितने सही हुए कितने गलत हुए आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। अब अपन बात करते हैं रिक्त स्थान की पूर्ति वाले। प्रत्येक प्रश्न आधा नंबर का है। बेहजाद शैली का मुख्य चित्रकार था। बेहजाद का जो चित्रकार था साथियों वो था तैमूर। कौन था? तैमूर। तो पहले का क्या हो जाएगा? यानी कि तैमूर। बेहजाद शैली का प्रमुख चित्रकार कौन था? तैमूर था। अगला देखिए, चेस्टर बीटी लाइब्रेरी कहाँ स्थित है? डाउनिंग में। कहाँ स्थित है चेस्टर बीटी लाइब्रेरी? यह साथियों डाउनिंग में। कहाँ? डाउनिंग में चेस्टर बीटी लाइब्रेरी है वो स्थित है। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। चुगतई की प्रसिद्ध वस्कृति या पेंटिंग है, किसकी है ये साथियों? तीसरे का हो जाएगा राधिका। तीसरे का क्या हो जाएगा? राधिका। तो अगला क्वेश्चन है उसकी तरफ बढ़ते हैं। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप का गठन कब हुआ साथियों? बहुत ही शानदार प्रश्न है। 1946 के अंदर प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप का गठन हुआ। अगला देखिए, मिथिला पेंटिंग्स का संबंध किससे है? बिहार राज्य से है मिथिला का। तो इस तरह से ये पांच प्रश्न ये ऑब्जेक्टिव टाइप के थे। तो साथियों बाकी के जो प्रश्न है उसकी भी बहुत जल्द वीडियो मैं लेकर के आ रहा हूँ। तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बाकी के जो पेपर है उनके यानी कि महत्वपूर्ण प्रश्न इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर डाले जा रहे हैं। तो आप उस चैनल को यानी इसी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके ज़रूर रख ले। Thank you very much. एक बार आपका पुनः धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए और थैंक यू वेरी मच आपको, आपके द्वारा वीडियो को लाइक करने के लिए और सब्सक्राइब करने के लिए।